कॉलिंग क्लास थर्ड करस थर्ड आज हम मैच पढ़िए मैच में बेटा हमारे चैप्ते नमर फोर चल रहाता और कल हमने एक्सरसाइज 4F करीति है और प्रापर्टी जो थी मिल्टिप्लिकेशन की वो पढ़ीती है आज बेटा हम एक्सरसाइज 4G करेंगे एक्सरसाइज 4G का इसका question number one कह रहा है आप basket contain 208 apples एक basket है जिसमें 208 apples है how many apples to 32 basket contain 32 baskets में कितने apples होंगे चीक है statement बनाएंगे बिटा number of apples in a basket 208 है number of apples in 32 baskets 208 multiply by 32 multiplication करके जो भी answer आए वो आप यहां पर लिख देंगे second question कह रहा है there are 48 boxes of pencils in a box एक box है जिसमें 48 pencils के box एक box में 48 boxes रखें और हर एक box में each box of pencils contain 22 pencils हर एक box में 22 pencils हैं how many pencils will be there in 20 such box तो इस तरहा के 20 box हुए तो कितनी पैंसिल होंगी सबसे पहले पेटा यह देखिए number of pencils in each box हर एक box में कितनी पैंसिल है number of pencils in each box 22 pencils थी ठीक है number of in 48 boxes तो 48 boxes में कितनी पैंसिल हो गई हम नहीं क्या कर रहा बिटा multiply करती है multiply हम करेंगी तो हमारा answer आएगर 150 156 चीक है अब हमसे पूछा है इसी तरह का 20 boxes हो number of pencil in 20 such boxes 1056 multiply by 20 जो answer आए यहां लिखती चीक है clear question number 3 कह रहा है बेटा हमसे a book has 92 pages एक book है उसमें 92 pages है तो what will be the total number of pages in 36 such books तो 36 books में कितने pages होंगे number of pages in a book एक book में कितने pages है 92 number of pages in 32 books 32 books में कितने pages होंगे 92 का multiply कर देंगे 32 से हमारा answer आजाएगे clear question number 4 देखें there are 46 weeks in a chain एक chain है उसमें 46 weeks है रितु वॉन्स टुमेक 36 चेन रितु को 36 चेन्स बनानी है एक बीट कॉस्ट रूपीस ट्वैल अगर एक बीट ट्वैल रूपीस की आती है how much money will she need तो उसे कितने रूपे की जरुवत होगी बेटा देखें number of beads in a chain एक chain में कितने beads होंगे 46 number of beads in 36 chains 36 chains में कितने होंगे 46 का multiply कर देंगे 36 बीटा यह आ जाएगा हमारा 1656 ठीक है अब उस पास्ट रूप बीट कितने की है बीटा ट्वैल रूपीस की तो कितनी बीट्स उसकी लगनी है cost of 1656 बीट्स 1656 का multiply कर देंगे ट्रॉंस क्लियर कुछेट नमस्फ पर आते हैं बीटा कुछेट नमस्फ पाइब के रहा है हमारा a train 14 कंपार्टमें ट्रेन में 14 कंपार्टमेंट हैं दियर वर 87 पैसेंजर इन एज पार्टमेंट अर्स हें और हर एक इन आ ट्रेन 14 है नमबर ओफ पैसेंजर इन वन कमपार्टमेंट वन कमपार्टमेंट में 14 इंटी 87 हो जाएंगे ठीक है इन कमपार्टमेंट्स लिख दीज़े आंसर आजाएगा इसी की तरह आप एक्सराइज 5G के रिमेनिंग कोश्चन करेंगे इनमें मल्टिप्लिकेशन करना है बस सिंपल साथ कोई भी कोश्चन हो क्वेरी हो तो कंसर्ण कीजेगा थैंक्यू क्लास